Hello students, welcome to PVR study. तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आपको पता है, इस समय आप टेट, सीटेट, SUPER TET की कंबाइंड क्लास देख रहे हैं। आज आपकी पार्ट नंबर 21 ये होगी। इसके पहले हमने बहुत कुछ पढ़ लिया है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो भी आपकी शिक्षक भर्ती परीक्षा होती है उनमें पूछे गए ये सवाल हैं जो कि प्रीवियस ईयर में पहले पूछे गए थे, उनको मैं लेकर के आया हूँ। पहला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न में कौन सी संख्या माइनस पाँच बटा छः तथा सात बटा आठ के बीच में नहीं आती है। देखिए, इसका मतलब ऐसे समझ लो कि जैसे मैंने लिखा आ, सात और मैंने लिखा नौ, ठीक है, तो ये तो थोड़ा नज़दीक हो जा रहा है। मान लो सात और उन्नीस ऐसे मैंने लिखा है, और मैं आपसे पूछूं कि ये बताओ नीचे दिए गए इन ऑप्शन में से आ, कौन सी संख्या इन दोनों के बीच में नहीं आती है। तो अगर आप इसको ईमानदारी से देखिए तो इसमें आप बता सकते हो कि इन दोनों के बीच में कौन सी संख्या नहीं आती है। पता कर लोगे ना भाई, सात से लेके उन्नीस तक कौन सी संख्याएं हैं, ये चारों में से कौन सी ऐसी संख्या है जो इनके बीच में नहीं आती है। जल्दी से आप बता लोगे झट से कि भैया तेईस नहीं आती, क्योंकि उन्नीस के बाद तो खत्म हो जाता है, तेईस तो बाद में आता है ना। अगर मैं इसमें आपसे एक सवाल और पूछ लेता ऐसे थोड़ा सा, मान लो इसकी जगह पे दो कर देता, तो फिर अगर मैं पूछता कि इसमें से कौन सी संख्या नहीं आती तो कहते दो। क्यों? क्योंकि दो सात से भी छोटा है। ये समझ गए ना। वैसे ही इसमें भी करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ समझना है इन भिन्नों को कि इनको कैसे मतलब समझें कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। इसके बारे में पहले भिन्नों से आपका परिचय होना चाहिए, इन फ्रैक्शन से तभी हो सकता है। जैसे अब हमें पहले इन दोनों को समझना है जो हमें दी गई है, माइनस पाँच बटा छः है, इनको अगर आप भाग करोगे तो जीरो पॉइंट एट थ्री थ्री आएंगे, और माइनस में इसलिए माइनस भी रहेगा, याद रखना। और ये कैसे आएगा वो मैं करके आपको दिखा दूं अगर आप कहो तो। ये ऐसे होगा, तीन अंक तक लगभग लिखा गया है। आप पाँच में छः से भाग करोगे, पहले जीरो बार जाएगा, घटाओगे पाँच आएगा, दशमलव बढ़ा के जीरो उतारोगे, उसके बाद छः सते बयालीस, छः अठे अड़तालीस, आठ बार जाएगा, घटाओगे दो आएगा, फिर जीरो बार बार उतारते जाओगे, फिर छः त्रिक अठारह। अब ये प्रक्रिया ऐसे जाती जाएगी, ख़त्म नहीं होगी, तो इसको दो अंक तक लिख दिया गया, इसलिए मतलब टोटल दशमलव के बाद तीन अंक तक, इसी पे मान लिया ख़त्म हो गया। इसके बाद है बच्चा आपका जो सात बटा आठ, इसको आप भाग करोगे तो जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव लगभग आएगा, वो आपको पता होना चाहिए। देखिए कैलकुलेशन आपका फास्ट होगा तो आप इसको देखते मान फटाफट कर ले जाएंगे, इसलिए अगर आपको बेसिक math नहीं आती तो आप PVR study की बेसिक math ज्वाइन करिए। ये लो सात बटा आठ, जीरो पॉइंट एट सेवन फाइव इसका आएगा, आप भाग करके देख लेना। अब आपको इन ऑप्शंस को समझना है। ऑप्शन को अगर आप समझोगे, आपको पता है अगर ग्यारह से इसको भाग दोगे बच्चा, यहाँ पे जीरो उतारोगे तो बारह नवैया एक सौ आठ होगा ना, यानी जो इसका आंसर आएगा, जो कुछ भी आएगा वो माइनस में जीरो पॉइंट नाइन से ज़्यादा ही, मतलब और आगे बढ़ेगा ना। यानी कहने का मतलब ये है, मैं एक एक अंक तक निकाल के इसकी कंपेयर कर लूँगा, ठीक है। अगर हाँ कोई दो एक सेम हो रहे हैं एक तरह, तो उनको हमें आगे बढ़ाना पड़ेगा। चलिए इसको मैंने मान लिया है लगभग इतना आएगा, भाग करोगे तो आएगा, इसके आगे जो भी होगा वन होगा, फिर दोबारा वन बढ़ जाएगा। इसको भाग करोगे पाँच बटा छः, ये तो वही आया जो उधर आया था, तो जीरो पॉइंट एट थ्री थ्री आएगा, वो भी प्लस में ही आएगा, माइनस में नहीं आएगा ना, ना बच्चा माइनस में नहीं आएगा ना। क्यों? क्योंकि वो तो माइनस में था, ये प्लस में है, यहाँ पे माइनस है नहीं कि माइनस था, देख लो ऑप्शन भाई का है, हाँ ठीक है ऑप्शन में नहीं है। अब अगर 24 और इसकी बात करें, इनको आप भाग करके देखो 170 हो जाएगा, और 24 का भाग करोगे 170 में तो कितनी बार जाएगा, जल्दी बताओ भाई। 25 छक्का 150 होता है तो 24 छक्का 144 होगा, 7-8 बार लगभग जाएगा ना। भाग करके देखो जल्दी से सत्रह बटा चौबीस वाला, बहुत जल्दी करो फिर मुझे बता दो, चलो जल्दी करो भाई, हो गए ना, okay good, no problem. Zero point seven zero eight लगभग आएगा। अब कुछ लोग कहेंगे काहे आया, रुको बता रहा हूँ, सेवन जीरो एट माइनस में, देखो यार ये बहुत ही सिंपल है, ऐसे भाग कर लो ना भैया, सत्रह में चौबीस से भाग कर लो, पहले जीरो बार जाएगा, आप यहाँ पे जीरो ले जाओगे सत्रह आएगा, फिर ऊपर दशमलव बढ़ा के शून्य उतारोगे, चौबीस का इसमें भाग ले जाना है, आठ बार ट्राई करोगे, आठ चौक बत्तीस, आठ दूना सोलह, सोलह तीन उन्नीस, एक सौ बानबे ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए आठ बार आ, ये नहीं जाएगा तो सात बार जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, सात दूना चौदह दो सोलह, ये घटाने पे दो आएगा, फिर जीरो उतारोगे। देखो बच्चा अगर एक बार जीरो उतार लोगे तब भी भाग नहीं जा रहा है, तो दोबारा जीरो अगर दो उतारोगे, लगातार दो बार शून्य उतारोगे तो यहाँ पे दशमलव बढ़ाना, ओ सॉरी दशमलव नहीं, यहाँ पे जीरो बढ़ाना होता है, एक जीरो और उतार लिए, अब दोबारा ले जाओगे भाई आठ बार जाएगा, अब भाई पच्चीस अट्ठे दो सौ होता है ना, तो चौबीस अट्ठे आठ चौक बत्तीस, आठ दूना सोलह दो अठारह, एक सौ बयासी। क्यों यही करके देखो क्या हो रहा है, आठ बार गया, आठ चौक बत्तीस, आठ दूना सोलह, सोलह तीन उन्नीस होगा भाई साहब, ये आठ आया, मतलब वही आया जो मैंने लिखा था ना। इसको अगर आप भाग करके देखो चार सत्ते अट्ठाईस, ये भी माइनस में जीरो पॉइंट सेवन लगभग आएगा, फिर दो आएगा, घटाओगे तो पाँच आएगा, मतलब जीरो पॉइंट सेवन फाइव के लगभग आएगा समथिंग। आप भाग करके देख लेना और फिर मुझे बताना। अब देखिए चूंकि मुझे समझाना है इसलिए मैं इतना टाइम लगा रहा हूँ, नहीं तो मुझे ये सब भाग भाग करना ही नहीं था, ये जो मैंने किया ये सब नहीं करना है। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे देने वाले छात्र हैं तो आपको छोटी छोटी चीज़ें याद होनी चाहिए, जैसे कि आ, इसको भाग करने पे इतना आएगा, इसको करने पे इतना आएगा, ये सब कैसे कैसे क्या होगा, ये सब आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कंपटीशन में ये सब करने का टाइम नहीं होता है, ठीक है। तो इसके लिए आपको बेसिक मजबूत होना चाहिए। अब मैं इसको सामने से मिटा करके मैं आपको ये दिखाऊंगा कि किस तरह से ये 0.91 इन दोनों के बीच में नहीं आता है। वो चीज़ के लिए आप पूरा अभी क्लास को एंड तक देखना। देखिए मतलब समझिए एकदम स्टार्टिंग से, इसमें कोई प्रकार का हम आपको शॉर्टकट नहीं करेंगे, ठीक है, एकदम कंसेप्ट सिखाएंगे। आपने देखा होगा संख्या रेखा, नंबर लाइन आपने देखा होगा, ऐसे होती है ना भैया, आप सभी देखे हो ना। देखो अब यहाँ से मतलब समझो, यहाँ पर जो बीचों बीच में होता है वो मूल बिंदु होता है, होता है ना, जहाँ पे जीरो होता है। इधर साइड प्लस में सारी गिनती होंगी, चूंकि हमारी जो प्लस की गिनती है 0.875 है, तो हम उसी के अकॉर्डिंग लिखेंगे जिससे इसमें हम लिख पाएँ पूरा, नहीं तो अगर 1 2 3 4 ऐसे लिखेंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा, है ना। तो इसको हम टेन टेन पार्ट में बांटेंगे, यानी 0.10, 0.20, 0.30 ऐसे ऐसे आगे बढ़ाते जाएंगे तो ये 0.80 आएगा। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा भैया, देखो हम दो दो के अंतराल पे दस दस के अंतराल पे चल रहे हैं ना, तो 10 20 30 इस तरह से जा रहा है ना, ये 80 हो गया ना ये, फिर ये 0.90 होगा, और फिर देखो अब 100 हो जाएगा तो 1.00 हो जाएगा। इसका ये मतलब हुआ। इधर माइनस में जाओगे तो ऐसे जाएगा, माइनस में 0.10। देखो इसको आ, कभी भी 10 मत बोलना, ऐसे मत पढ़ना 0.10, नहीं तो गलत है। Minus zero point one zero, minus zero point two zero, ऐसे ऐसे इसको आगे बढ़ाओगे और थोड़ा दूर दूर लिखोगे तो ढंग से रहेगा, नहीं तो ये बड़ा गंदा लगेगा, आप कहोगे कि कुछ समझ में नहीं आ रहा इसमें। ये यहाँ पे जीरो लिख लो, इनको थोड़ा दूर दूर कर देते हैं हम यार, यहाँ पे जगह कम है ना। ये लो, ये पहला हो गया। आ, दूसरा की अगर बात करें तो ये 20 रहेगा पॉइंट में माइनस में, ये दूसरा हो गया। इस तरह से थोड़ा दूर और जाओगे तो ये तीसरा मिलेगा, और ये भी माइनस में ही रहेगा, ये 0.30 माइनस में। ऐसे आगे बढ़ते आओगे तो हमें 8 तक चूंकि लाना है, 8 3 तक ना, तो यहीं कहीं 0.80 भी मिलेगा। अब देखो आगे मतलब अभी समझते जाओ पूरा। हाँ ये मैंने सही लिखा है क्या? धीरे धीरे ये चीज़ें क्या होती जा रही हैं, इधर बढ़ती जा रही हैं, फिर इधर क्या होंगी, छोटी होती जाएंगी। अब मतलब समझो आप, मतलब समझो, ऐसे आप समझ गए होंगे, अब लिखना नहीं है, समझ लो यहीं से। अगर हम इसकी कंपेयर करें 0.91 की, तो आप देखो ये गिनती बढ़ किधर को रही है भाई। यहाँ पे ये देखो 30 है, फिर डॉट डॉट डॉट, मैंने कहा कि ऐसे ऐसे आते आते, और सॉरी 0.30 है ना, 0.80 हो जाएगा। इसको मैं मिटा देता हूँ यहाँ से, थोड़ा सा आपको दिखाना पड़ेगा मुझे। इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ माइनस सत्रह बटा चौबीस, ये जीरो पॉइंट सेवन जीरो एट जो भी आया था माइनस में, इसको ऐसे लिख लो। अब देखो मतलब समझो जो मैं बताना चाहता हूँ, ध्यान से देखना। अगर हम इस लाइन को थोड़ा और इधर साइड बढ़ाएं, इंक्रीज करें, यहाँ से देखिए आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ मिलने वाली है। बस ईमानदारी से देखना, बिल्कुल ध्यान से देखना, दिल लगा के देखना। चलो आ, ये लाइन मान लो मैंने और बढ़ा दिया, इंक्रीज कर दिया, बहुत बड़ी हो गई, जाने दो। हाँ, और आगे बढ़ाओगे ये तो 0.90 आएगा ना। फिर और आगे बढ़ाओगे भैया, ये मान लो अगर इसको 90 पैसा है तो क्या होगा, एक रुपया हो जाएगा ना। एक रुपया का मतलब 1.00 माइनस में, ऐसे बढ़ता जाएगा ना। हमें देखना है 0.833 और 0.875 के बीच क्या क्या है, यानी इधर हमारा जो बॉर्डर होगा बच्चा वो यहीं पे लग जाएगा। क्यों यहीं पे लग जाएगा ना? देखो समझो, ये 83 का मतलब लगभग 83 पैसा है। क्या है 83 पैसा, वो भी माइनस में है। तो ये क्या है, 80 पैसा यहाँ पे है। तो अगर हम 83 पैसा की बात करेंगे, यहाँ पे माइनस लगा याद रखना, तो यहाँ पे कुछ पॉइंट होंगे भाई, जैसे द, दस और बीस के बीच में गिनती होती ना, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह वैसे होती ना, वैसे ये 3 पॉइंट और इधर आएगा बस, 1 2 3, मतलब यहाँ होगा कहीं इसका बॉर्डर। हाँ ठीक है, यहाँ पे जस्ट नहीं होगा लेकिन यहाँ होगा, क्योंकि इधर बढ़ेगा ना 83 भाई, 0.83 होगा ना। और अगर प्लस वाला बात करें तो 80 से देखो थोड़ा सा ज़्यादा होगा, 7 पैसा, 7 पॉइंट और आगे जाएगा, क्योंकि ये लगभग 75 है। तो ऐसे मान लो इसको 88 मान सकते हो लगभग में। अगर आपने अंकिक वो आ, पढ़ा होगा, फिजिक्स पढ़ा होगा नाइन टेंथ में, तो आपने पढ़ा होगा सार्थक अंक और कोटिमान में, तो हम 0.88 मान लेंगे, यानी लगभग 9 के करीब तक जाएगा ये। 88 मतलब अगर इसमें 10 पार्ट होंगे तो लगभग यहाँ तक आएगा। ठीक है, अब मतलब समझो ये यहाँ तक जाएगा प्लस वाला। हमें क्या देखना है, ये भैया 0.91 ये माइनस में है, माइनस में है मतलब ये 90 को भी क्रॉस करके और आगे जाएंगे, यानी ये कहीं यहाँ आएंगे, 91 मतलब कहीं यहाँ आएंगे। हमारा बॉर्डर कहाँ से है, हमारा बॉर्डर यहाँ से शुरू है और ये यहीं पे ख़त्म है। आप समझना, माइनस में यहाँ से शुरू था, प्लस में वहाँ पे ख़त्म था। तो बताओ ये कहाँ है, ये 91 वाला कहाँ है, इसके बाहर है ना, इसके बीच में है नहीं है ना। हमें यही चीज़ दिखाना था कि इसके इसके बीच में है कि नहीं है।
बात समझ में आई ना, हमें यही दिखाना था। बाकी अगर और कहो कि भैया ये सब कहाँ है इसके बीच में, देखो जो गिनती माइनस में जितनी ही बड़ी होती है वास्तव में उसका वैल्यू उतना ही छोटा होता है। जैसे हम कहें कि हमारी बैंक में माइनस पाँच लाख रुपया है, माइनस पाँच लाख का मतलब हमने पाँच लाख लोन लिया है। अगर आप कहें कि आपकी बैंक में एक हज़ार रुपये है और हमारे बैंक में माइनस पाँच लाख है, तो मतलब आपके बैंक में ज़्यादा हमारे में कम है। क्यों? क्योंकि हमारे में पाँच लाख लोन है, कर्जा है, लेकिन आपके पास एक हज़ार जो है उसको आप यूज कर सकते हैं, मतलब आपके लिए है वो, समझ गए ना। तो वैसे ये जो है ये बड़ा है किससे, एट थ्री फाइव से, इस, वो जो भी है इससे बड़ा है। देखो कैसे, इसका जगह कहाँ है पता है भाई, ये तीस हो, जीरो पॉइंट थ्री जीरो होगा, इधर कहीं जीरो पॉइंट फोर जीरो होगा, ऐसे ऐसे, ये इसी के जस्ट पहले होगा ना, ये यहीं कहीं होगा, होगा ना। इसका मतलब इन दोनों के बीच में आया पूरे बॉर्डर के ना। अगर हम इसकी बात करें, ये कहाँ गया, एक और था भाई, ढेर सारे थे ना यहाँ पे, हाँ वो और भी एक कोई था, ये मैंने एक मिटाया ना, हाँ ये सेवन जीरो एट ना भाई, सेवन जीरो एट ये भी सिंपल सी बात है, इसी के थोड़ा पहले होगा, चूंकि ये सेवन फाइव है तो ये यहाँ कहीं होगा, मतलब ये तो भाई एक पे सट जा रहा है, इसी में बीच में होगा। बहुत छोटा छोटा लिखना है मुझे, चूंकि जगह नहीं है हमारे पास में, हाँ तो मैं लिख नहीं सकता हूँ, लेकिन आप समझ लो कि जीरो पॉइंट थ्री जीरो और जीरो पॉइंट एट जीरो के बीच में ही होगा कहीं। अरे ऐसे समझ लो यार, जैसे तीस और अस्सी के बीच में पचहत्तर होता है कि नहीं, तीस और अस्सी के बीच में सत्तर होता है कि नहीं होता है ना, मतलब तीस से बड़ा होता है सत्तर, अस्सी से छोटा होता है, तो इसी के बीच में होगा ही कहीं ना, मतलब ये सारी गिनती इन्हीं सब के बीच में आ जाएंगी। लेकिन ये बेचारा यहाँ पे पार कर गया बॉर्डर, यहीं से यहीं तक था, ये बाहर आ गया। और अगर कोई गिनती इसके इधर है तो वो भी क्या होगी, अगर इस लाइन की इधर साइड में है तो वो भी इसमें नहीं है। ये था इसका पूरा मतलब, मैंने आपको पूरा डिस्क्राइब किया, इसलिए टाइम इसमें ज़्यादा लग गया, दस बारह मिनट, लेकिन फिर भी आप समझ गए होंगे, है ना। देखो चीज़ों को समझना है, टाइम मत देखो, अगर आप इसको समझ गए तो लाइफ में कभी भूलोगे नहीं, चूंकि माइनस भी लगा था इसमें। अब इनको आप लिख लीजिए, जो भी लिखना चाहें जल्दी करो, पूरा एक बार में दिख रहा है, जिनको लिखना है जल्दी करें, लिख लें फट से, बहुत जल्दी करें भाई। ओके, मैं इसको मिटा के अब आगे बढ़ूंगा, जल्दी करो भाई, ज़्यादा टाइम नहीं है, बहुत जल्दी करो, फास्ट। अगला बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही अलग तरह से है। देखो इसमें कह रहा है इसकी तुल्य भिन्न क्या हो सकती है, नीचे ऑप्शन दिए गए हैं। तुल्य को बोलते हैं इक्वालियंट फ्रैक्शन। सबसे पहले हम तुल्य भिन्न के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे, आधा मिनट, उसके बाद फिर चलते हैं क्वेश्चन पे। देखो बच्चा, जैसे अगर मैंने लिख दिया थ्री अपान सेवन, अगर इसकी मैं तुल्य भिन्न की बात करूं तो इसमें मैं किसी भी एक गिनती से नीचे ऊपर दोनों में गुणा कर दूं या भाग कर दूं, फिर जो आएगा वो इसकी तुल्य भिन्न होगी। जैसे मान लो इसमें मैंने पाँच से गुणा कर दिया ऊपर नीचे, तो ये पाँच तीन पंद्रह और ये सात पाँचा पैंतीस, यानी आप कह सकते हो कि पंद्रह बटा ये जो पैंतीस आ गया बच्चा, वो तीन बटा सात की क्या है, वो तुल्य भिन्न है। ठीक है, इसमें आपको कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। और हाँ, ये भाग करने वाला हो गया, गुणा करने वाला हो गया। आप चाहो तो तीन बटा सात में किसी भी गिनती से भाग भी करके निकाल सकते हो तुल्य भिन्न। जैसे मान लो मैंने दो से भाग कर दिया तो नीचे वाले में भी आप दो से ही भाग करोगे, मतलब हर और अंश दोनों में आप समान तरह से भाग करोगे। तो ये भाग का मतलब तो आप जानते हो, इसको हम तीन बटा दो लिख सकते हैं और फिर इसकी जगह पर मैंने तीन बटा दो लिख लिया। ध्यान देना, इसकी जगह पे पूरा तीन बटा दो अंश में, नीचे बच्चा ये सात बटा दो आ जाएगा। ये तो आपको अच्छे से पता है, पता है ना। ऊपर का ऊपर में गुणा होगा, नीचे का नीचे में गुणा होगा, तो तीन दूना छः, दो सते चौदह, छः बटा चौदह भी इसकी क्या है, एक तुल्य भिन्न है। जो मैंने ये भाग किया इसको अगर तुम चाहो तो गुणा भी करते तब भी वही आता। जैसे दो से गुणा करोगे तीन दूना छः और सात दूना चौदह, लेकिन मैंने भाग किया, मैंने गुणा नहीं किया है। कुछ समझ में आ रहा है? अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें, दो से काटें, दो तीन छः, दो सत्ते चौदह, फिर से ये भिन्न आ जाएगी। अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूं, पाँच से काटूं, पाँच तीन पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, तो फिर से ये भिन्न आ जाएगी। तो इसी को तुल्य भिन्न कहते हैं। मतलब दी गई भिन्न को किसी भी एक संख्या से गुणा कर दो या भाग कर दो, फिर जो एक नई भिन्न आएगी वही क्या होती है, तुल्य भिन्न कहलाती है, या फिर इक्वालियंट फ्रैक्शन उसी को कहते हैं। ठीक है, चलो अब आगे देखो, कहानी समझने की कोशिश करो। ये हो गया मेन क्वेश्चन हमारा, ये है, कुछ बड़ा अजीब सा है, इसमें परसेंटेज का भी चिन्ह लगा है, तुल्य भिन्न भी पूछा है। तो सबसे पहले हम इनकी बीमारी दूर करेंगे। इनके पास कई बीमारी है। नंबर एक परसेंटेज लगा है, नंबर दूसरा दशमलव भी लगा है। तो हम इनको लिखेंगे 57.12 और परसेंटेज। हम जानते हैं कि किसी भी गिनती से प्रतिशत का चिन्ह हटाने के लिए हमेशा उसको 100 से भाग करते हैं। तो पहले हम दशमलव की परवाह ना करते हुए इसको 100 से भाग कर देंगे, प्रतिशत का चिन्ह हट गया, ये ठीक है। लेकिन यहाँ पर दो अंक पे दशमलव लगा है। हमें पता है, हम लोगों ने बेसिक math में सीखा है कि जिस गिनती में जितने भी अंक पे दशमलव लगा है उसको उतने ही गिनती से, मतलब जीरो लगा के नीचे से भाग कर देना चाहिए। अगर एक गिनती पे दशमलव लगा है तो दस से भाग करा जाता है, दो गिनती पे लगा है तो सौ से, तीन पे लगा है तो एक हज़ार से, चार पे लगा है तो दस हज़ार से, ऐसे हम लोग क्या करते हैं, भाग करते हैं। यहाँ पे दो अंक पे दशमलव लगा है, इसलिए हम दशमलव हटाने के लिए क्या करेंगे, सौ से इसको भाग करेंगे। ये जो पहले से था भाग वो तो ऐसे लिखोगे, उसको बिल्कुल नहीं छेड़ना। दशमलव हटाने के लिए भी इसको सौ से भाग करेंगे। यानी एक बार तो मैंने सौ से भाग किया था प्रतिशत चिन्ह हटाने के लिए, दोबारा मैंने सौ से भाग किया इसकी ये बीमारी दशमलव हटाने के लिए, तो ये नया ऐसे बन गया। इनको चार से काटोगे आप, भाई काटने को किसी से भी काट लो एच सी एफ निकाल के, तो चार से काटोगे, चार एक कम चार, इसको चार से काटोगे बच्चा, चार चौका सोलह, और ये आ, बचेगा एक, ये हो जाएगा कितना दस, तो चार दूना आठ, और फिर ये तीन बचा, चार अठे बत्तीस, चार से इसको काटोगे पच्चीस। समझ में आ रहा है ना? इनको फिर से चार से काटोगे फिर ये पच्चीस आएगा, इसको चार से काटोगे चार तीन बारह, ये बचा बाईस हो गया, चार पंचे बीस और चार सत्ते अट्ठाईस। इस तरह से अगर फाइनल हम करेंगे तो तीन सौ सत्तावन बटा ये छः सौ पच्चीस आएगा।
क्या आएगा बच्चा? तीन सौ सत्तावन बटा छः सौ पच्चीस आएगा। और क्वेश्चन में कह रहा था इसकी तुल्य भिन्न है, ब्रैकेट में लगभग लिखा है। लगभग का मतलब इसमें से कोई मैच खा रहा है का? हाँ, लगभग मतलब ये बी वाला ऑप्शन करेक्ट है। देखो ये सवाल कितनी जल्दी हो गया, लेकिन चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए। एक बात ध्यान दीजिए, अगर आपको बेसिक मैथमेटिक्स नहीं आती है कि ये दशमलव का चिन्ह कैसे हटाएंगे, ये प्रतिशत हटाएंगे तो सौ से भाग क्यों करेंगे, इसके लिए आपको पहले बेसिक math आनी चाहिए। जीरो लेवल गणित जो मैं आपको पढ़ाता हूँ उसको आप ज्वाइन कर लीजिए अगर आपने नहीं किया है तो, क्योंकि जब तक बेसिक नहीं आएगा तब तक कंपटीशन में कुछ नहीं कर पाओगे। और अगर ये सोचो कि ट्रिक बता दें, ट्रिक याद कर लोगे, तो आज तक ट्रिक याद करके किसी का कल्याण नहीं हुआ है, और ना ही ट्रिक याद होती, क्योंकि परीक्षा में एक ही सवाल नहीं आते हैं, सिर्फ math ही नहीं पूछा जाएगा, उसमें आपसे विशेष झौआ भर पूछा जाएगा, हिंदी, अंग्रेजी, आ, वो क्या क्या बोलते हैं, पर्यावरण विज्ञान, जनरल नॉलेज, बहुत कुछ आता है। तो तुमको सिर्फ math का ट्रिक ही नहीं भरना दिमाग में, वो सारी चीज़ें याद करने वाली हैं, उनको याद करना पड़ेगा। math समझा जाता है, तो इसकी कोई ट्रिक आपको समझाने वाली नहीं है। बाकी हाँ, कुछ शॉर्टकट हैं जो ज़रूरी हैं, उनको मैं बताऊंगा जब वो चैप्टर आएंगे तब, हर चैप्टर में नहीं। चलो जल्दी इनको लिखो, इनका कोई शॉर्टकट नहीं होता है, ठीक है, हो गए ना। और बहुत आसान है, समझ लोगे तो ऐसा मत सोचना कि ये बहुत कठिन है, हमें नहीं आएगा, हुआ है। बहुत आसान है ये, जहाँ एक बार समझ लिए ना, प्यार हो जाएगा इससे। और आपको पता है कि जो प्यार जिस चीज़ से हो जाता है उसकी गलतियाँ भी अच्छाई में बदल जाती हैं। अगला सवाल बिल्कुल अलग तरह से है, बहुत ही आसान है ये, ध्यान से देखना, ऐसे भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए हैं। देखिए सवाल पढ़िए, कह रहा है कि माइनस पाँच बटा सात में क्या घटाया जाए कि माइनस दो बटा तीन हो जाए। जैसे मैं आपसे पूछूं कि ये बताओ भैया कि बारह में से क्या घटा दें हम कि नौ हो जाए, बारह में से क्या घटा दें कि नौ हो जाए, आपको पता है तीन घटा दें, लेकिन वो तीन आता कैसे है, जरा सोचिए कैसे आता है। देखिए बारह में से क्या घटा दें कि नौ हो जाए, आपको पता है तीन, लेकिन हमें नहीं पता तो कैसे करेंगे। हम मान लेते हैं इसमें से यक्स घटा दिया जाए। अब हम यहाँ से माइनस यक्स बराबर करेंगे तो नौ माइनस ये क्या हो जाएगा बारह, माइनस यक्स बराबर माइनस तीन, दोनों तरफ माइनस है तो यक्स का मान तीन आ जाएगा। ये होता है हल करने का तरीका। देखो हमें तो उत्तर पहले से मालूम था तीन होगा, लेकिन निकालते हैं कैसे, ये तरीका है, ठीक है। तो चलो इस तरह से आप इस सवाल को कर लोगे। अगर आपका बेसिक कंसेप्ट मजबूत है तो आप इसको फटाफट झट से कर लोगे, इसमें कुछ कहना ही नहीं है, बताना ही नहीं है, सुनना ही नहीं है, मतलब आप समझ गए ना। चलो कह रहा कि माइनस पाँच बटा सात में से क्या घटा दिया जाए, मानते हैं कि यक्स घटा दिया जाए तो माइनस का दो बटा तीन मिल जाएगा। बस हो गया, माइनस का यक्स लिख लो ऐसे, ये माइनस का दो बटा तीन ये इधर जाएगा, इधर माइनस में है तो उधर जाके ये प्लस में हो जाएगा पाँच बटा सात। इनको हल करोगे तो माइनस का यक्स बराबर ये सात दूना चौदह और ये धन तीन पचे पंद्रह, नीचे हो जाएगा इक्कीस। इस तरह से माइनस यक्स बराबर एक बटा इक्कीस, ये प्लस में आएगा, याद रखना, हाँ, चूँकि इधर प्लस का चिन्ह बड़ा है तो इधर माइनस में है, इसलिए इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो माइनस में आएगा, क्योंकि यक्स के साथ माइनस नहीं लगा रहेगा, वो अचर पद में चला जाएगा। यानी से इसमें से हम Minus one upon twenty one subtract करें, ऑप्शन नंबर बी सही है। अब इसका प्रूफ भी देख लो, सही है गलत है। कह रहा है कि माइनस पाँच बटा सात में क्या घटाएं, हमें ये मिला कि भैया इसमें से माइनस एक बटा इक्कीस घटा दो, ये हमें मिला है ना। अब क्या ये सही होता है ऐसा? चलो देखो, अब देखो अगर दो बटा तीन आ गया इसका मतलब सही है। माइनस पाँच बटा सात में से माइनस वन अपान टू घटाना है, माइनस वन अपान वो ट्वेंटी वन घटाना है। चलो हल कर लो, देख लेते हैं ट्राई करके सही होता है कि नहीं होता है। बहुत ही अच्छे से समझना, प्यार से, बिल्कुल दिक्कत नहीं लेना, एक पैसा का भी टेंशन नहीं लेना। देखो इनके एलसीएम करोगे इक्कीस आ जाएंगे, हमें पता है, आपको भी पता है, तो ये इक्कीस लिख लोगे, एलसीएम हो गया। सात से भाग करोगे बच्चा इक्कीस में तीन आएगा, तीन का पंद्रह में गुणा कर दो पाँच में, तीन पच्चे पंद्रह, और फिर माइनस माइनस, देखो पहले दोनों माइनस माइनस हैं तो ये प्लस हो जाते हैं, कोष्टक खुलने के बाद प्लस हो जाएंगे। अब ये वन का वन ही रहेगा, क्यों वन का वन ही रहेगा? नहीं, यहाँ पे पहले मतलब समझो आप लोग, थोड़ा सा अभी आपको कन्फ्यूजन हो रहा होगा। आ, जैसे अगर आप भाग करोगे इक्कीस में तीन आएगा, तीन का इसमें गुणा करोगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा ना। देखो समझो पहले आप, देखिए इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन था लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इक्कीस एलसीएम हो जाएगा, जब सात से भाग करोगे बच्चा तीन आएगा, तीन का इसमें गुणा करोगे पंद्रह हो गया, इक्कीस ऐसे ही रहेगा, चूंकि इक्कीस से इक्कीस में भाग करोगे वन आएगा, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से घटाओगे माइनस का चौदह बटा ये आएगा इक्कीस, आप सात से काटोगे सात दूना चौदह, सात त्रिक इक्कीस, लेकिन यहाँ माइनस है इसलिए उत्तर माइनस में आएगा। देखो माइनस का दो बटा तीन होना था, ये हो भी गया ना, इसका मतलब ये आंसर करेक्ट है। इससे ज़्यादा सवाल आज हम नहीं करवा सकते हैं। देखिए आपने जितने भी किए बहुत ईमानदारी से किए ना, इस तरह के आप लोग सवाल खुद से करना। जैसे क्वेश्चन इसमें बनाना है तो क्या घटा दिया जाए कि माइनस दो बटा तीन की जगह पे लिख दो माइनस दो बटा तेरह हो जाए। चलो एक सवाल नया बन गया, कर लेना। ऐसे ऐसे गिनती बदल बदल के कर लो आप लोग, ये मैथमेटिक्स है, नया सवाल बन जाएगा ऐसे कर लोगे, ठीक है। जो भी सवाल आज मैंने बताए उनमें आप सिर्फ और सिर्फ गिनती बदल देना बस, ठीक है। मान लो इसको चलो पाँच बटा सत्तर कर दो, एक नया सवाल बन गया, चलो करो इस तरह के सारे सवाल करना। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे या फेसबुक पे डेमो के रूप में देख रहे हैं तो PVR study app download करें, वहां पे जाके पूरा कोर्स एक साथ आप पा सकते हैं और देख सकते हैं। बाकी ऐसे ही फ्री क्लास के लिए PVR study channel number दो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें और फेसबुक पे फॉलो करें, इंस्टाग्राम, ट्विटर, Unacademy पे फॉलो करें और पढ़ाई करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। और हाँ, इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर करें, अगर आप इसे कहीं डेमो के रूप में देख रहे हैं तो शेयर ज़रूर करें, जिससे कि और भी बच्चे जुड़ सकें।